दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाएं और एक दो दबाएं बताता हूँ आपको बहुत अच्छी है हमारे घरों में छोटी-छोटी बीमारियां जैसे सर्दी सर्दी हो गई जुकाम हो गया क्या करें जी तो बहुत अच्छी दवा हल्दी हल्दी का दूद पियो हल्दी का पानी पीलो पानी बॉयल करो हल्दी डालके चाई की तरह से पीलो हल्दी का दूद तो हम सभी जानते हैं सर्दी ठीक करता है खांसी हो जाए सर्दी के साथ खांसी हो जाए तो आदी आदी माने अद्रक अद्रक का रस ले लो थोड़ा पान का रस ले लो दोनों बरावर मात्रा में मिलाओ हलका गरम करो शहद मिला के पीलो ये खासी को ठीक कर देता है और खासी के साथ सर्दी को भी ठीक कर देता है और सूखी खासी को भी ठीक करता है कई बार खासी ऐसी हो जाए किसी को कि खासते खासते चहरा लाल पड़ जाए वूपिंग कफ चहरा एकदम लाल और खासी शुरू हो, तो रुके ही ना, दो-तीन मिनट खासते रहो, ऐसी खासी में अदरक ले लो आदी, और उसको भून लो, आग में भूनो, आग जलाओ, गैस बर्नर पे, उसमें अदरक को चिम्ते में पकड़ के भून लो, जब वो भून गया, तो उसको हल्दी में डाल तो हल्दी पाउडर, फिसा हुआ हल्दी, तो हल्दी उसमें चिपक जाएगी, और वो हल्दी चिपका हुआ अदरक, जैसे ही मुह में रखोगे, एक मिनट में खासी बंद हो जाएगी, एक ही मिनट, इतनी बढ़िया दवा, और एक दवा बताता हूँ आपको अपने घर मे खासी की, अनार है ना अनार, इसको गरम करके खाओ, वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है, लेकिन अनार के दाने, इनका या तो रस निकाल लो उसको गरम करके पी जाओ खासी ठीक करेगा, या अनार के दानों को गरम करके खालो चबाके तो भी खासी ठीक करेगा, और एक अच्छी दवा है अपने घर में यह जो काली मिर्च है गोल मिर्च इसके दो टुकड़े मुह में रखो पीज और चूसना शुरू करो खासी एकदम बंद करता दाल चीनी का टुकड़ा मुह में चूसना शुरू कर दो खासी बंद कर देता दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूले